Hello everyone, welcome back to my channel. Relation बनाते समय हमको काफ़ी पेन होता है, इसका कारण क्या होता है और क्या हमको करना चाहिए इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए हो सकती है, लास्ट तक जरूर जुड़े रहना है इस वीडियो में। तो देखिए, होता क्या है कि जब हम रिलेशन बनाते हैं कई बार हमको पेन होता है। अब ये पेन उन महिलाओं का ज़्यादा होता है जो पैंतालीस से ऊपर की होती हैं, यानी कि जिनको मेनोपॉज की उम्र आ गई है, यानी कि जिनके पीरियड्स आना अब बंद हो गए हैं। पीरियड्स आना कब से आपको बंद होते हैं? किसी को चालीस के बाद से शुरू हो जाते हैं, इकतालीस बयालीस के बाद शुरू हो जाते हैं, पैंतालीस पचास तक जो है ऑलमोस्ट जो फीमेल है उनको पीरियड आना बंद हो जाता है। अब इस केस में होता क्या है, जो ये बीच के उम्र की महिलाएं होती हैं, पैंतालीस से ऊपर की, चालीस से ऊपर की महिलाएं होती हैं, उनके शरीर में हो जाती है ईस्ट्रोजन की कमी। ईस्ट्रोजन एक हार्मोन होता है जिसका काम होता है आपकी वेजाइना में लुब्रिकेट प्रदान करना, यानी कि जो भी चिपचिपा आपका रिलेशन बनाते समय लिक्विड आता है, वही इस ईस्ट्रोजन का काम होता है कि आपकी वेजाइना में एक लुब्रिकेट प्रदान करना, गीलापन प्रदान करना, जिससे कि जो फ्रिक्शन है वो ना हो और आपको पेन का का पता ना चले। तो अब एस्ट्रोजन की कमी हो गई है, यानी कि शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन कम बन रहा है, जिस कारण कि आपको जब भी आप रिलेशन बना रहे हैं तो पेन हो रहा है, क्योंकि जब भी आपके वेजाइना में ड्राइनेस होगा तो इससे आपको पेन का ज़्यादा पता चलेगा, जो कि बहुत ही कॉमन है। एक एज के बाद इस तरह की दिक्कत आपको आ सकती है, लेकिन कम उम्र से ही इस तरह की दिक्कत आपको हो रही है, जैसे आपकी एज चालीस से काफ़ी कम की है फिर भी आपको ये दिक्कत आ रही है, तो ज़रूर आपको अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए, जिससे कि उचित समय पे सही ट्रीटमेंट लेके आप इसको ठीक कर सकें। तो ज़्यादा उम्र में इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है, जैसे मेनोपॉज के बाद इस तरह की दिक्कत हो रही है, तो तब तो ये कॉमन है, क्योंकि जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है उसका काम होता है कि आपके नमी प्रदान करना आपकी वेजाइनल एरिया में। और जब हमारी उम्र बढ़ जाती है, पैंतालीस के बाद जो उम्र होती है, उस पर क्या होता है कि जो वेजाइनल टिश्यू होते हैं वो काफ़ी थिन हो जाते हैं, वहाँ की जो मसल्स होती हैं, वो जो भी टिश्यू होते हैं वो काफ़ी पतले हो जाते हैं, थिन हो जाते हैं, जिस कारण भी हमको दर्द होता है और ड्राइनेस तो बनी ही रहती है, क्योंकि एस्ट्रोजन हार्मोन काफ़ी कम बन रहा है। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो काफ़ी छोटी और हेल्पफुल बनाने की मैं कोशिश करती हूँ, तो इसी बात पे लाइक कीजिए। आपको बिना बोर किए पूरी जानकारी देने की कोशिश करती हूँ, तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं आपके लिए वीडियो कैसी रही, और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। और अगर आपकी कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you, thanks for watching.